हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है कृष्णा। इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ आपके लिए क्लास वन की Hindi की किताब sarangi से पाठ नौ, आलू की सड़क। इस पाठ के अंदर हम एक छोटी सी कहानी पढ़ने वाले हैं जिसका शीर्षक है आलू की सड़क। यानी जैसे आप लोग सड़क पर कहीं घूमने जाते हैं तो सड़क का कुछ नाम होता है, वैसे एक सड़क है जिसका नाम है आलू की सड़क। ये आलू की सड़क क्यों है, इसके बारे में हम जानेंगे जब हम कहानी को अच्छे से पढ़ेंगे। आइए कहानी को पढ़ते हैं, जानते हैं कि सड़क का नाम आलू की सड़क क्यों रखा गया है, इसे हम अच्छे से जानेंगे। तो जैसे इस कहानी की शुरुआत होती है, इस पाठ की शुरुआत होती है, तो आप लोग अपनी किताब में ये चित्र देख सकते हो जिसके अंदर एक भालू आपको दिखाई दे रहा है और भालू कुछ सामान लेकर जाते हुए आपको दिखाई दे रहा है। कहाँ जा रहा है, चलो इसके बारे में पढ़ते हैं। एक भालू था, उसे नानी के घर दूर जाना था। यानी इस कहानी के अंदर एक जानवर जो कि भालू आपके चित्र में दिखाई दे रहा है, ये आपको देखने को मिलता है। इसलिए कहानी की शुरुआत होती है जिसमें बोला जाता है एक भालू था, उसे नानी के घर दूर जाना था। यानी ये जो भालू है अपने नानी के घर जा रहा है। नानी का मतलब है मम्मी की मम्मी, यानी हमारी जो माँ होती है उसकी जो माँ होता है उसे हम क्या बोलते हैं, नानी बोलते हैं। तो ये अपने नानी के घर जा रहा था और ये जो नानी का घर है इसका काफ़ी दूर था। किसके घर? नानी के घर जा रहा था ये भालू, और ये जो घर है काफ़ी दूर था। रास्ते में खाने के लिए भालू ने बोरा भर आलू पीठ पर रख लिया। जैसे हम लोग कहीं घूमने जाते हैं तो हम लोग खाने पीने की चीज़ें लेके जाते हैं, वैसे ही ये जो भालू है इस भालू ने भी रास्ते के लिए बोरा भर करके, जैसे कि आप ये देख सकते हो, इतना बड़ा बोरा इस भालू ने अपने पीठ पर रख लिया है, ताकि रास्ते में अगर उसे भूख लगे तो इस बोरे में से, यानी इस आलू के बोरे में से आलू को निकाल करके वो खा सके। ठीक है, तो ये जो बोरा आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर क्या भरा हुआ है, आलू भरा हुआ है। जब इस भालू को भूख लगेगी तो वो क्या करेगा, इस बोरे में से आलू को निकाल लेगा। ठीक है, एक बार और पढ़ते हैं। एक भालू था, उसे नानी के घर दूर जाना था। रास्ते में खाने के लिए भालू ने बोरा भर आलू पीठ पर रख लिया। उसने क्या किया, अपनी पीठ पर इस पूरे बोरे को रख लिया जिसके अंदर उसने आलू भर रखा था। ठीक है, तो भाई ये जो हमारा भालू है वो अपने नानी के घर जा रहा है। अब चलिए अब आगे देखते हैं कहानी में क्या होता है। तो जैसे ये आगे बढ़ता जाता है, ठीक है, ये जो हमारा भालू है कहानी में जब आगे बढ़ता जाता है यानी अपनी नानी के घर जा रहा है, तब आगे क्या होता है अब उसे पढ़ते हैं। पर बोरे में तो छेद था। ये जो बोरा है जिसके अंदर उसने आलू भरा था, यहाँ पर ये जो बोरा है ये फटा हुआ था, यानी इसके अंदर क्या है, छेद है। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो इस छेद में से, यानी इस बोरे के अंदर जो छेद है इसमें से आलू गिरते हुए आपको दिखाई भी दे रहा है कि यहाँ पे खूब सारे आलू रास्ते में यानी सड़क पर गिर गए हैं। इसलिए कहानी में बताया जा रहा है कि पर बोरे में तो छेद था, बोरे में क्या था, छेद था। भालू आगे बढ़ता, और ये जो भालू है ये क्या कर रहा है, आगे जा रहा है, आगे बढ़ रहा है ना। तो यहाँ बताया गया कि भालू आगे बढ़ता जाता, धप धप धप। जब ये आगे बढ़ता था, क्योंकि भालू बहुत बड़ा जानवर होता है और इसका पैर भी काफ़ी बड़ा और मोटा होता है, तो जब ये चलता है तो एक आवाज़ आती है, और वो जो आवाज़ होती है वो कैसी होती है, धप। यानी जैसे ये पैर रखता था धप आवाज़ आती, दोबारा पैर रखता था धप आवाज़ आती, फिर पैर रखता तो फिर से आवाज़ कैसी आती, धप आवाज़ आती है। इसलिए यहाँ आपको बताया जा रहा है कि पर जैसे वो भालू आगे बढ़ता तो कैसी आवाज़ आती, धप धप धप। यानी कि जब भी वो आगे बढ़ता था, अपने कदमों को आगे बढ़ाता था, तो आवाज़ आती थी धप धप धप, यानी कि भालू के चलने की आवाज़ आती। और भालू के चलने की आवाज़ कैसी होती है, धप धप धप। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। बोरे से आलू टपकते जाते, और जैसे ही आगे बढ़ता था तो इस बोरे में से आलू टपक रहे थे। तो जैसे यहाँ शब्द दे रखा है टपकते, यानी कि गिरना। टपकने का मतलब यहाँ पे क्या होता है, गिरना। यानी कि कोई भी चीज़ गिरती है तो हम उसे हमसे गिरना भी बोलते हैं, टपकना भी बोलते हैं, और इसीलिए शब्द है यहाँ पे टपकते, यानी कि यहाँ पे टपकने से शब्द बना है यहाँ पे टपकते। और टपकने का अर्थ क्या होता है, गिरना, यानी कि किसी चीज़ का यहाँ पे गिरते हुए जो आपको दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो आलू गिरते हुए आपको दिखाई दे रहा है, तो इसकी भी एक आवाज़ आ रही है, और वो आवाज़ कैसी है, टप टप टप, यानी जैसे एक आलू गिरता है तो आवाज़ कैसी आती है? टप। फिर से दोबारा एक आलू गिरता है तो फिर से आवाज़ आती है टप, और फिर से एक आलू गिरता है तो आवाज़ आती है टप। यानी जब भालू चलता है तो भालू के पैर की आवाज़ आती है धम धप धप, इस तरह से। और जब आलू गिरती है तो आलू के गिरने की आवाज़ कैसी होती है? टप टप टप। तो यहाँ आपको बताया गया कि पर बोरे में तो छेद था, जिस बोरे को ये लेके जा रहा था उसमें छेद था। भालू आगे बढ़ता तो आवाज़ आती धप धप धप, बोरे से आलू टपकते, और जब टपकते जाते थे आलू तो आवाज़ आती है टप टप टप, यानी कि आलू यहाँ पे गिरते हुए आपको दिखाई दे रहा है। इसी की आवाज़ कैसी आ रही है आलू की? टप टप टप। और भालू की चलने की आवाज़ कैसी है? धप धप धप। अब आगे बढ़ते हैं, कहानी में क्या होता है। तो आगे क्या होता है कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि रास्ते में पीपल के पेड़ पर एक बंदर बैठा था। एक पेड़ है और वो पेड़ किस चीज़ का है? पीपल का पेड़ है। देखो ये जो पत्ते हैं, जैसे आप देख रहे हो ये नुकीले टाइप के जो आपको पत्ते दिखा रहे हैं, दिल के जैसा दिखाई दे रहा है, ये जो पत्ते हैं किस चीज़ के? पीपल का है। तो हम लोग पता लगा सकते हैं ये जो पेड़ किस चीज़ का है? पीपल का पेड़ है। तो इस पेड़ पर एक बंदर दिख बैठा हुआ था, जैसे कि आप ये बंदर आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको बंदर दिखाई दे रहा है। तो ये बंदर यहाँ बैठा हुआ था और उस बंदर ने भालू को आवाज़ लगाई। उसने बोला, उसने भालू से पूछा, जैसे ये बंदर है ये किससे पूछ रहा है? इस भालू से पूछ रहा है। क्या पूछा वो पढ़ते हैं। उसने भालू से पूछा, कहाँ जा रहे हो भैया? इस बंदर ने क्या बोला? इस भालू को बोला, क्या बोल के बोला? भैया बोला। भैया का मतलब होता है बड़ा भाई। जब कोई हमसे बड़ा होता है तो हम उसे भैया बोलते हैं। कोई बड़ा भाई होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? भैया बोलते हैं। तो आप बड़े भाई के लिए शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो भैया। तो इस बंदर ने भालू से बोला कि भैया कहाँ जा रहे हो, ऐसा पूछा। लेकिन उत्तर में बंदर ने बस धप टप धप टप धप टप ही सुना। अब ये जो धप आवाज़ है बच्चों, ये तो इसके चलने की आवाज़ है, यानी इसके पैरों की आवाज़ है। और ये जो टप आवाज़ आ रहा है, तो जैसे कोई आलू गिरता है तो आवाज़ कैसी आती है? टप टप करके यहाँ पे आवाज़ आती है। तो इस बंदर की जो बातें थीं, जो बंदर ने इस भालू को आवाज़ लगाया था और पूछा कि भाई कहाँ जा रहे हो, इस भालू ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि बदले में आवाज़ किस चीज़ की आ रही थी? इस भालू के चलने की आवाज़ आ रही थी कि चलने की आवाज़, जैसे इसके पैर की आवाज़ आ रही थी धप, और आलू के गिरने की आवाज़ आ रही थी टप। यानी बंदर तो जानना चाहता था कि भाई ये भालू कहाँ जा रहा है और उसे बताना भी चाहता था कि भैया आपके ये आलू गिर रहे हैं। लेकिन जो हमारा भालू इस कहानी के अंदर है वो तो किसी की सुन ही नहीं रहा है, वो तो चलता ही जा रहा है। उसे लगता है जल्दी पहुंचने की है, है ना, इसलिए वो जल्दी से जल्दी जा रहा है।
किसी की आवाज़ नहीं सुन रहा है। ठीक है, अब आगे पढ़ते हैं। तो ये जो बंदर है, ठीक है, इस कहानी में जो बंदर है जिसने भालू को आवाज़ भी लगाया, भैया भी बोला, लेकिन जो हमारा जो भालू है वो कुछ सुन ही नहीं रहा था। तो बंदर आगे बोलता है कि उसने पेड़ से नीचे देखा। ये जो बंदर है जो पेड़ पे पहले पीपल के पेड़ पे जो बैठा हुआ था, ऊपर यहाँ बैठा हुआ था, फिर वो नीचे उतरता है और नीचे देखता है। उसने पेड़ से नीचे देखा, रास्ते में आलू पड़े हुए थे। पड़े होने का मतलब है गिरे हुए थे। यह देखकर बंदर मन ही मन बोला। देखो उसने अब अब जो उसने बोला ना, अपने मन ही मन बोला, यानी बंदर अपने आप से बात करते हुए बोलता है कि भी भालू चाहे ना बताए पर मैं पता लगा सकता हूँ। इसने क्या बोला, अब चाहे तो भालू मुझे बताए या ना बताए, फिर भी मैं पता लगा सकता हूँ। क्या पता लगा सकता है कि ये भालू कहाँ जा रहा है। कैसे पता लगा सकता है? देखो जैसे वो रास्ते में जा रहा है, जहाँ पे भी जा रहा है, तो रास्ते में क्या हो रहा है, ये आलू गिर रहे हैं। तो बंदर क्या कर सकता है, इस आलू का पीछा करते करते उस भालू के पास जा सकता है। यानी पूरी सड़क के ऊपर भी भालू ने क्या किया, आलू गिरा दिया एक तरह से। उसके बोरे के छेद में से जो आलू गिर रहा है उस आलू को देखते देखते बंदर पता लगा सकता है कि भाई हमारा जो भालू है वो कहाँ जा रहा है, है ना। तो यहाँ आपको बोला, जो बंदर है मन ही मन क्या बोला उसने कि भालू चाहे ना बताए पर मैं पता लगा सकता हूँ। कैसे पता लगा सकता है भाई? रास्ते में उसका पीछा करके आलू जहाँ भी गिर रहे हैं उसके पीछे पीछे जाकर ये पता लगा सकता है कि आलू कहाँ कहाँ गिरे हैं और हमारा जो भालू भैया है वो कहाँ जा रहा है, ये भी पता लगा सकता है। वह खुश होकर पेड़ से नीचे उतरा और ये जो बंदर है बड़ा खुश हो गया, इसलिए क्योंकि वो आलू को खा भी सकता है, उसे भूख लगेगी तो वो आलू खा लेगा। तो खाने के लिए उसे जो ये आलू मिल गए तो ये जो बंदर है ये बड़ा खुश हो गया। तो ये थी भाई हमारी छोटी सी कहानी जिसका नाम है आलू की सड़क। अब आप लोग समझ गए होंगे कि भाई आलू की सड़क क्यों है, क्योंकि पूरे रास्ते में देखो पूरे सड़क पर आपको यहाँ पे आलू गिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी ऐसा लग रहा है ये भाई यह इस रास्ते में इंसान नहीं जा रहे हैं, जानवर नहीं जा रहे हैं, बल्कि आलू जा रहे हैं। यानी कि एक तरह से ये आलू की सड़क हो गई है, है ना। इसलिए इस कहानी का नाम भी क्या रख दिया है, आलू की सड़क रख दिया है। और इस कहानी को जो लिखने वाले हैं बच्चों, उनका नाम है चंदन यादव। यानी इस कहानी को किसने लिखा है, चंदन यादव ने लिखा है। और जो भी कहानी लिखता है बच्चों उसे हम कहते हैं लेखक। यानी इस कहानी के जो लेखक हैं वो कौन है, चंदन यादव जी हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। कैसी लगी कहानी आपको नीचे कमेंट में ज़रूर बताना मुझे। और हाँ, इस पाठ के यानी भालू की सड़क के प्रश्नोत्तर भी हम करेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी और वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.